नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर ललित कुमार गंगेले और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल के एक और वीडियो में पर दोस्तों यह वीडियो जो हो सकता है शायद मेरे चैनल पर अब तक के जितने भी वीडियो हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट ह के उपर आ चुके हैं कि सर आप कुछ मायजम के उपर बताईए और उसमें एक जो सबसे अच्छा कमेंट जो एक मेरे तमिल नाडू के सब्सक्राइबर ने करा है वो यह है कि मायजम जब भी लोग समझाते हैं एस थियोरी या फिर हम किसी बुक में पढ़ते हैं या हम किसी अपलाई करके उससे रिजल्ट हासिल करना यह बहुत ज़्यादा कठेन है तो दोस्तों यह एक एंटारली नई प्लेलिस्ट मेरे वीडियो को मतलब मेरे चैनल के उपर एक नई प्लेलिस्ट चालू में कर रहा हूं जो है मायजम के बारे में और जितने भी वीडियो कि उसको अपने केसिस के अंदर आप अपलाई कर पाऊगे और अच्छे रिजल्स पापाऊगे ठीक है ना तो आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को ज्यादा से यदा लाइक करें शेयर करें जिससे इससे ज्यादा तर लोगों का भला हो तो दोस्तों माइजम आया कहां से हैंए में के दिमाग में माइजम कहां से आया हो नूुके पर्ति होने के बाद जब हैनि मैन ने यह तरीका ढूंडा कि किस मुग और वीडियो बनाऊंगा पी यह वीडियो नहीं तो बहुत लंबा हो जाएंगा तो हैनिमेन साहमने एक चीज आइडेंटिफाई करी कि जो एक्यूट डिजीज होते थे जो ऐसे भी बीमारियां थे जिनका दायरा बहुत छोटा होता था या बहुत डेप्थ में जो डिजीज सीट नहीं होता वो कुछ दिन के लिए होता है या तो वो पेशेंट को मार देता है या तो वो ऑटोमेटिकली खुद सही हो जाता है या ट्रीटमेंट से सही होता है तो इसको बोलते हैं एक्यूट डिजीज तो एक्यूट डिजीज के अंदर होमियोपेथी तो बहुत ही ज्यादा कारगर साबित हो रही थी आफ्टर दा इन्वेंशन ऑफ होमियोपेथी जो हैनी मैंने करी थी पर देयर वास्ट एंटायरली ग्रूप अफ डिजीज जो की आती थी क्रॉनिक और सब एक्यूट के कोटे में और वो जो डिजीज थी वो बिल्कुल भी सही नहीं हो रही थी तो यहां पर इस वीडियो के अंदर जो हैनी मैंन ने थेयोरी आफ प्रॉ प्रॉट को देखना आप इस प्ले लिस्ट में जाके आप हार एक पार्ट को समझ सकते हैं तो हैनी मैंने क्या पाया कि ऐसे केसिज जो एक्यूट नहीं है जो या तो सब एक्यूट है या इसपेशली क्रॉनिक है उसके अंदर पेशेंट को बीमारी के अंदर रिलीव तो मि क्या होमियोपेथिक माइजम की इन्वैंशन औ सिंसिट चीज को मतलाब मतलब ओनाना है लुक्र ने थियूटन ने पर लोगों को उसके बारे में नहीं पता था तो इसको बोलते हैं डिसकवर करना ठीक है ना है नि मैनने होमियोपैथी का invention करा था पर उनने होमियोपैथिक माय ज्म की discovery की इसकवरी मतलब cover हटाना कोई एक सिध्धान तो जो प्रकृती में पहले से है उसके उपर से cover को हटाना या उसको दुनिया के सामने लाने को discovery बोलते हैं तो अब होमियोपैथिक की जो बुक है theory of chronic disease अब मैं उसको सरल भाषा में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ तो जब होमियोपैथिक के अंदर handyman ने myaism की खोच करी और sora myaism को बताया mother of all myaism तो पहली चीज तो हमको myaism समझना है myaism के बारे में सब को पता है तीन basic myaism होते हैं दो accessories myaism होते हैं basic myaism के अंदर sora है, सिफलिस है, psychosis है और एक्सेसरी मायजम के अंदर ट्यूबर कुलर और कैंसर मायजम भी बताया गए यह अपन सारे मायजम आने वाले दिनों के अंदर सेपरेटली डिसकस करेंगे पर अभी अपन बात कर रहे हैं कि थेयोरी ऑफ क्रॉनिक डिजीज और मायजम की एवॉल्यूशन की थेयोरी कि ह मायजम इवॉल्यूशन कैसे हुआ तो थेयोरी ऑफ क्रॉनिक डिजीज के अंदर हैनी मैंने साफ यह बात बताई है कि सत्तरह सो या फंद्रह सो फिफ्टीन हंड्रेट सेंचुरी के अंदर पंद्रह सो इसवी के आसपास होता क्या था कि देर वास दो वन डिजीज विच इ लेप्रॉसी और यह जो लेप्रॉसी था यह एंशेंट मायजम का पहला रूप हुआ करता था मेरी बास समझ यह कि जैसे आज हम इच मतलब खुजली को सोरा मायजम से क्लब क्यों करते हैं वह आप आगे समझ जाएंगे इस वीडियो में अंतर तक बने रहेगा बहुत पढ़ा है ठीक है तो पहले एंशेंट जो मायजम हुआ करता था देट वस इन दा फॉर्म आफ लेप्रॉसी अब जब वो लेप्रॉसी में होता था तो लेप्रॉसी जो एक बीमारी थी कोड जिसको बोलते थे उसका इंफेक्शन एक परसंसे दूसरे परसं में उतना फिक् आरा उन्हा अपने हवुलउशन करके हमने नहीं नहीं टेक्निक्स का इजuplारा नहीं मौड आफ ट्रीटिमेंट का इजाद कर सकें कि हम माजमता को बीमारी से बचा सकें उसी तरह से भीमारि उनैभी अपना एक करम विकास कर रहें कि वह जद्व से जढ़ मानाव को सुरू में ये जो मायजन था sora उसका first manifestation था इन दे फार्म ओफ लेपरोसी या कोड पर जब लेपरोसी में उसका manifestation होता था तो लोग जो है medical science उसके प्रती बहुत सजक हो गया सजक कैसे हो गया कि भाईया वो उन लोगों को आइडेंटिफाई करने लग गए उससे एक सोशल उनने इविल समझ लिया कि यार इसको कोड है इसको आइसोलेट कर दो तो तब क्या होगा कि जब कोड शुरू शुरू में आया था तब तो उसने करोड़ों की आबादी के अंदर लाखों लोगों को इंफेक्ट करा एक दूसरे से करना शुरू करा तो जो कोड था उसका जो प्रयोजन था ज्यादा से ज्यादा लोगों को इंफेक्ट करने का वह नहीं हो पा रहा था पूरा तो फिर प्रकृती ने इस डिजीज को इस माइजम को मौडिफाई कर दिया इन दे फॉर्म ओफ सिंपल इच अब देखिए है अपन कि हम लोग आज की तारिक में जिस दुनिया में रह रहे हैं तो मतलब यह थियोरी यह बताती है है निमें ने माइजम को डिटेक्ट करने के बाद यह जो पार्ट जिसकी में बात कर रहा हूं ल जब सब लेपरोसी होती थी तो लेपरोसी के अंदर क्या करते थे पेशेंट को आइसोलेट कर देते थे कहीं कुछ आइंटमेंट वगर से ट्रीट कर देते थे तो उस माइजम ने उस प्रिमिटिव माइजम ने जो लेपरोसी के फॉर्म में तब होता था और आज हम उसको स स्किन इरफ्शन के अंदर वह आ गया वह ऐसे फॉर्म में आ गया कि जिस फॉर्म में वह लोगों के भीतर एक्जिस्ट कर रहा था पर कोई इसको डिटेक्ट नहीं कर रहा था क्योंकि भाई खुजली है शरीर में होती है और जब वह इच के रूप में और इस तरह कि कुछ छ और इक मायजम का प्राइमरी मैनिफेस्टेशन माना जाता है तो यहां पर हैनी मैंन ने इस बात को अच्छे से सिद्ध करा और पता लगाया कि भाई वो जो सोरा हुआ करता था तो सोरा ने अपने आपको डाउंग्रेट करके मतलब कम हार्म फुल सिम्टम के साथ उसने इच और यह जो सिंपल इच होती थी जो खुझली होती थी एक बंदे से दूसरे बंदे के अंदर कब कम्यूनिकेट हो जाती थी यह पता भी नहीं लगता था और इस तरीके से सोरिक मायजम जो था वह पूरी की पूरी वर्ली की पॉपुलेशन के अंदर आ गया और कहीं न केसेस ऑफ ग्राणिक डिजीज तो यह मैंने थेोरी ओफ पॉर्ली डिजीज का जो पर जो कई सेकड़ो पन्नों में है नि मैंने लिखा था उसको पढ़ने के कई बार पढ़ने के बाद मैंने आपको बिल्कुल सरल भाशा में आपके सामने रख दिया अब जब सोरिक मायज में आया तो देखिए एड़रे भी कर रा था यू पहले कि सफॉर्म में था जब वह बहुत कम इवाल्ब था थो ऐसे फॉर्म में एक्जिस्ट कर रहा था जो कि बहुत बड़ी विमारी थी लेपरोसी के तो उसने जब अपने आपको मौडिफाई करा तो उसने इच और सोरा के रूप में आया और सोरा के रूप में आने के बाद उसने पूरी वर्ल्ड की पॉपुलेशन को अपने हब ले दिया और उसके बाद इसी से यही जो सोरा है विच इस नोन अस दे मदर आफ आल मायजम सोरा को क्यों बोलते हैं क्योंकि इस दुनिया का हर क्रॉनिब डिजीज का ओरीजिनेशन जो होता है वो एड़ दे रेट आफ या फिर बोले अट दे लेवल आफ सोरा पे होता है और पिर सोरिक मायजम ने over the period of time जैसे evolution हुआ किसका क्रम आनोता का evolution नहीं डिजीज फोर्स का जो evolution चल रहा था वो जब evolution हुआ तो वो जो सोरिक मायजम था उसने दो बच्चों को जनम दिया जो थे सोरा के अलावा जो थे psychotic और सिफलिक मायजम तो दोस्तों अब यह यह जो पार्ट था यह जो पहला वीडियो है उस प्लेइलिस्ट का जिसका नाम होगा मायजम तो यह थियोरी ऑफ क्रॉनिक डिसीज के इवल्यूशन के ऊपर है इवल्यूशन ऑफ सोरा पर है यह वीडियो कि हाउ दो सोरा इवाल्ड अमांग दा पॉप करेंगे एक्सप्रेश्ड स्टेट ऑफ बारे में बात करेंगे हम बात करेंगे सोरा के खुदके कि एलग्शन होते हैं वह वह मेंटल होते हैं जिससे हम in जबाद करैंगे और और वही मायजम, बॉड़ी के उपर, on the physical plane, वह मायजम कौन सी बीमारियां या कौन से जनरली symptom पैता करता है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस सारी चीजों के बारे में आपको और अच्छी जानकारी मिलें, तो प्लीज, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और इस वीडियो को हम यही एंड करते हैं, और बहुत जल्द अपन इस वीडियो में या दूसरी प्ले लिस्ट के वीडियो में आपसे मुलाकात होती हैं, नमस्कार।